How to fix PUBG Lite error problem solution. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आपको जो है पबजी लाइट खेलते वक्त किसी भी तरह का एरर, किसी भी तरह का प्रॉब्लम यदि आपको आ रहा है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक यहाँ पर ज़रूर देखिए। यहाँ पर दोस्तों जो भी एरर आते हैं सब एक दूसरे के साथ रिलेटेड होते हैं, तो पूरा वीडियो आप जब देख लोगे तो दोस्तों एक ना एक में से आपका सॉल्यूशन डेफिनेटली निकलेगा। ठीक है, तो मैं दोस्तों यहाँ पर आपको सिर्फ एक सॉल्यूशन या फिर दो सॉल्यूशन ऐसा नहीं देने वाला हूँ। तो मैं आपको यहाँ पर कंटिन्यूसली सॉल्यूशन दूंगा, तो आप यहाँ पर सॉल्यूशन को पूरा फॉलो जरूर कीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर अंत तक जो है वीडियो के अंत तक, ठीक है, आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो को यहाँ पर फॉलो आप जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक कीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए भी दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है। किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों देखते हैं एरर का सॉल्यूशन। यहाँ पर दोस्तों मैं एक एरर का सॉल्यूशन आपको नहीं बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों जो भी एरर आपको फेस करना पड़ता है पबजी के अंदर पे, ठीक है, अभी दोस्तों उसको फिक्स करने का तरीका यहाँ पर क्या क्या है और किस किस तरह का प्रॉब्लम आते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं नेटवर्क से रिलेटेड, ठीक है, उसके एरर से मैं शुरू करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों बेसिकली जो प्रॉब्लम्स आते हैं आपको पबजी लाइट के अंदर पे वो है नेटवर्क कनेक्शन, ठीक है, नेटवर्क के रिलेटेड पर एरर। तो दोस्तों उसको कैसे फिक्स किया जा सकते हैं, चलिए उसको भी हम देख लेते हैं। <clears throat> सबसे पहले तो आप जाइए अपने सेटिंग पर, उसके बाद दोस्तों क्लिक कीजिए अपने वायरलेस एंड नेटवर्क के अंदर पे, और उसके बाद आपको जाना है यहाँ मोबाइल नेटवर्क के अंदर पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ जाके आप प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप को सेलेक्ट कीजिए, नेटवर्क को यहाँ पर दोस्तों स्विच कीजिए, ठीक है, बिटवीन टू जी और उसके बाद फोर जी। तो ऐसा आपको स्विच करना है ताकि आपका जो नेटवर्क है वो रिफ्रेश हो जाए। उसके बाद आप जाइए करियर के ऑप्शन पे, यदि नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा नहीं है तो नेटवर्क सिलेक्शन कीजिए मैनुअली या तो फिर ऑटोमेटिकली। यदि आप इस बटन पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। ओके करने के बाद आपको जो है यहाँ पर मैनुअली नेटवर्क सिलेक्शन का ऑप्शन भी मिल जाएगा, जो कि आपके नज़दीकी जो एरिया है उसका नेटवर्क कनेक्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है, मैनुअली पे। उसके बाद दोस्तों आपको बैक करना है। बैक करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर जाना है और दोस्तों यहाँ पर जाके आपको रीसेट पर क्लिक करना है, नेटवर्क सेटिंग पर जाना है और रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके अपना मोबाइल पासवर्ड को एंटर कर देना है। उसके बाद नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, ठीक है। तो बस आपको पूरा नेटवर्क सेटिंग यहाँ पर रीसेट करना है। नेटवर्क सेटिंग यहाँ पर रीसेट करते ही दोस्तों आपका जो यहाँ पर नेटवर्क का इशू है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से नेटवर्क इशू को फिक्स किया जाते हैं। उसके बाद दोस्तों आते हैं इसका दूसरा सॉल्यूशन। ये हो गया दोस्तों नेटवर्क के रिलेटेड पर सॉल्यूशन। उसके बाद दोस्तों आपको जो भी दिक्कत आ रहा है पबजी के अंदर पे, तो दोस्तों उसके लिए आपको जाना है प्ले स्टोर पर और पबजी को सर्च कर लेना है प्ले स्टोर सर्च के मदद से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपने एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। जो भी आप यूज़ करते हैं PUBG mobile new map Livik या फिर पबजी मोबाइल लाइट, ठीक है। आप दोस्तों ये सॉल्यूशन कहीं भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं पबजी मोबाइल लाइट, उसके अंदर पे जाइए और अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली बैक करना है, मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करना है। उसके बाद पबजी के अंदर पे जाना है और दोस्तों आपको चेक कर लेना है कि आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हुआ या नहीं हुआ है, ठीक है। यदि फिक्स हो जाता है तो आप सॉल्यूशन करना बंद कर दीजिए, यदि फिक्स नहीं हुआ है तो सॉल्यूशन कंटिन्यूसली कीजिए। उसके लिए आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन पर जाना है सेटिंग के अंदर पे, और यहाँ आपको स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स पर जाना है। उसके बाद मैनेज ऐप्स, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो मेरे मोबाइल पर ऐप्स लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ सर्च करना है स्क्रॉल डाउन कर करके पबजी। तो आप यहाँ पर बस स्क्रॉल डाउन करके जाइए और पबजी के अंदर पे चले जाइए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है इसका स्टोरेज। उसके बाद इसका जो कैश है उसको क्लियर कीजिए। उसके साथ ही साथ आप इसका डेटा को भी क्लियर कर दीजिए, ठीक है। डेटा क्लियर करने से आपका रिसोर्स डिलीट हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आप ये बात ध्यान पे रख लीजिए। उसके लिए भी दोस्तों मैं आपको सॉल्यूशन दे दूंगा ताकि आप जो है रिसोर्स को मोबाइल नेटवर्क के थ्रू थ्रू डाउनलोड कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप क्लियर कर दीजिए स्टोरेज को। उसके बाद दोस्तों आप जाइए परमिशन पर, सारे परमिशंस को अलाउ कीजिए और स्टोरेज को आप बिल्कुल भी यहाँ पर इनेबल करना मत भूलिएगा। उसके बाद जाइएगा डेटा यूजेस पर और यहाँ जितने भी दोस्तों आपको बटन दिखाई दे रहा है, ठीक है, आप मेरे टेप्स पर यहाँ पर देख सकते हैं। तो जितने भी दोस्तों यहाँ पर बटन आपको दिखाई दे रहा है इनेबल डिसेबल का, तो पूरा आपको इनेबल कर देना है ताकि आपका मोबाइल डेटा यूज़ में आ जाए, वाईफाई यूज़ में आ जाए, बैकग्राउंड डेटा यूज़ में आ जाए। और दोस्तों सबके सब इनेबल करने के बाद मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर ले। उसके बाद दोस्तों जाइए पबजी के अंदर पे, ओपन कीजिए, लॉगिन कीजिए, चेक कीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो चुका होगा, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन के बाद दोस्तों प्रॉब्लम आपका फिक्स होगा। और दोस्तों बाई एनी चांस यदि इससे भी काम नहीं बनते, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते, तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन के लिए जाना है। नेक्स्ट सॉल्यूशन पे आपके जो है यहाँ पर मोबाइल पे काम करना होगा। उसके लिए आपको सिस्टम पर जाना है, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट क्यों करना है मैं आपको ये भी अच्छे से क्लियरली समझा के बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए बिल्कुल अच्छे से। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि वर्जन रहते हैं हमारा सॉफ्टवेयर के अंदर पे, ठीक है। सॉफ्टवेयर वर्जन यहाँ पर आप देख सकते हैं, करंट वर्जन यहाँ पर 9.1.0.154 है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर पबजी है उसका भी सॉफ्टवेयर वर्जन रहते हैं, ठीक है। उसका करंट वर्जन यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके ऐप पर जाके। तो दोस्तों आप देखना चाहते हैं तो मैनेज ऐप पर जाइए या तो फिर ऐप पर जाइए। उसके बाद दोस्तों वहाँ पर जाके आप पबजी का जो वर्जन है उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आखिर होता क्या है कि हमारा जो यहाँ पर पबजी है उसका वर्जन और हमारा जो मोबाइल का वर्जन है वो दोस्तों यहाँ पर कंपेटेबल वॉइस के साथ यदि मैच नहीं हो पाते तो भी यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपडेट कर देना है ताकि आपका जो मोबाइल सॉफ्टवेयर है वो आपके पबजी के अंदर पबजी के साथ जो है यहाँ पर मैच हो सके, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रहा है, आपको एरर आ रहा है, तो वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। और जब भी दोस्तों हमारा जो एप्लीकेशन है मोबाइल के साथ अच्छे से सपोर्ट नहीं करते तब तक दोस्तों मोबाइल गेमिंग यहाँ पर अच्छे से स्मूथली रनिंग नहीं हो पाते, ठीक है। और दोस्तों आप जो है अलग से मोबाइल के पबजी मोबाइल के अंदर पे जाके कुछ सेटिंग्स कर लीजिए अपने मोबाइल के हिसाब से, ताकि वो गेम और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। तो ये था दोस्तों पबजी एरर का सॉल्यूशन। तो वीडियो यहाँ पर थोड़ा लंबा हो गया है, तो दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो को पूरा देख के सॉल्यूशन को कर लीजिए। और आपको यदि किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप हमें comment डाउन करके बताएं कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम आपको क्या है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप हो सके तो Twitter पे हमें फॉलो करके मैसेज कीजिए और उसका स्क्रीनशॉट, ठीक है, जो आपको एरर मिल रहा है उसका स्क्रीनशॉट भी आप हमें भेज दीजिए ताकि हम उस एरर के आगे काम कर सकें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.